Hello दोस्तों, अगर आप भी Binance के अंदर अकाउंट बनाने जाते हैं, वेरिफिकेशन के लिए अपने डिटेल्स डालते हैं और आपको ऐसा इंटरफेस देखने को मिलता है कि आइडेंटिटी वेरिफिकेशन रिजेक्टेड, क्योंकि ऑलरेडी एक अकाउंट बना हुआ है आपकी डिटेल्स के ऊपर, तो ऐसे में आपको क्या करना है, आइए पूरा स्टेप बाय स्टेप देख लेते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले नंबर में तो आपको जाकर के प्ले स्टोर या ऐप स्टोर जैसे भी है वहाँ पर जाकर पूरी तरीके से Binance को अनइंस्टॉल वगैरह सब कर देना है, ख़त्म। फिर उसे दोबारा डाउनलोड करना है और यहाँ पर जैसे ही ओपन का ऑप्शन है ना, इस पर क्लिक करना है। ठीक है, अब अगर आपने Binance में अकाउंट बनाया है कभी ना कभी, कभी भी हो सकता है कि जैसे ये हैमस्टर कॉम्बैट चल रहा था, इसमें Binance का ऑप्शन था, क्लिक करके आपने ईमेल आईडी दे के अकाउंट बना लिया था, तो आप दोबारा नया अकाउंट सेम डिटेल्स पे नहीं बना सकते, दो अकाउंट नहीं बना सकते सेम डिटेल्स पे Binance के अंदर। तो अगर आपने अकाउंट बनाया है तो आपको लॉगिन पे ही क्लिक करना पड़ेगा, साइन अप पे क्लिक आप मत करिएगा कभी भी। लॉगिन पे क्लिक करके अपनी जो ईमेल आईडी है या अपना जो फ़ोन नंबर है वो यहाँ पर आपको डाल देना है। ईमेल आईडी या फ़ोन नंबर दोनों में से किसी एक पे ही आपने अकाउंट बनाया होगा, वो यहाँ पर डाल देना है। नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। पासवर्ड मांगेगा, अगर आपके पास पासवर्ड नहीं है, आप पासवर्ड भूल चुके हैं, तो फॉरगेट पासवर्ड कर दिया और आपका जो भी है प्रोसेस हो जाएगा। अब ये भी चीज़ हो सकती है कि आपको फ़ोन नंबर का, मान लेते हैं फ़ोन नंबर पे अकाउंट बनाया था, लेकिन अब आपके पास एक्सेस ही नहीं है उस फ़ोन नंबर का, वो सिम कार्ड गया, वो फ़ोन नंबर गया, तो हो सकता है कि ईमेल आईडी पे बनाया हो, ठीक है, कि ईमेल आईडी पे आपने अकाउंट बनाया था, अगर उसका भी एक्सेस नहीं है, फ़ोन नंबर ईमेल आईडी दोनों आपकी चली गई, तो आप क्या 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 कर सकते हैं, आपको एटलीस्ट याद तो होगा ही कि किस फ़ोन नंबर पे मैंने Binance में अकाउंट बनाया था या किस ईमेल आईडी पे मैंने Binance में अकाउंट बनाया था, वो ईमेल आईडी तो याद तो होंगी कम से कम। अगर याद भी नहीं है तो फिर आपको ये देखिए यहाँ पर जैसे ये लिख के आता है ना आइडेंटिटी वेरिफिकेशन रिजेक्टेड, तो उसमें ये ग्लिम्स तो मिलते ही है, जैसे ये ए एस लिखा हुआ है यहाँ पर, फिर ये जीरो नाइन जीरो लिखा है, तो आपको ईमेल आईडी याद तो आ ही जाएगी कि किस ईमेल आईडी पे मैंने अकाउंट बनाया था। तो वो ईमेल आईडी जब आपको याद आ जाती है तब आपको Binance को कॉन्टैक्ट करना है। फ़ोन नंबर तो अपना हर किसी को याद ही रहता है कि किस फ़ोन नंबर पे बनाया था अकाउंट, तो आप अब आपको अगर एक्सेस नहीं है ईमेल आईडी का भी फ़ोन नंबर का भी, और याद तो होना ही चाहिए, होना ही होना चाहिए आपको, ठीक है। तो आपको इस आइकन पे क्लिक करना है और यहाँ पर हेडफोन जैसा ही आइकन है इस पर क्लिक करना है, और उसके बाद आपको जैसे जैसे ये खुलेगा ना तो यहाँ पर लॉगिन है रिकमेंडेड लिखा हुआ है, तो लॉगिन तो आप कर ही नहीं सकते क्योंकि आपको एक्सेस नहीं है, ओटीपी आएगा आपके पास आएगा ही नहीं, वो डिलीट हो गई है या फ़ोन नंबर चला गया है। कंटिन्यू एज अ विजिटर पे क्लिक करना है और अपना फ़ोन नंबर जो आज आप इस्तेमाल कर रहे हैं, कोई तो सिम या इस्तेमाल कर रहे होंगे या कोई ईमेल आईडी इस्तेमाल कर रहे होंगे, वो आपको यहाँ पर डाल देनी है ताकि ओटीपी आ जाए, वेरिफिकेशन हो जाए, ठीक है। और फिर यहाँ पर उनसे आपका कॉन्टैक्ट हो जाएगा Binance टीम से, और Binance टीम में ह्यूमन बीइंग से कैसे कॉन्टैक्ट करना है उसका पूरा प्रोसेस तो मैंने बता ही रखा, आपको आई बटन पे लिंक मिल जाएगा। ये वीडियो पूरी देखने के बाद डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी कि ह्यूमन बीइंग से Binance में कैसे कॉन्टैक्ट करें, वो आप ज़रूर देख लीजिएगा, ठीक है। तो वहाँ पर जाकर आपको उन्हें वो ईमेल आईडी देनी है कि भैया मैंने Binance में अकाउंट बनाया था, इस ईमेल आईडी पे बनाया था, और अब वो ईमेल आईडी मेरी जा चुकी है, एक्सेस नहीं है, ओटीपी आ नहीं सकता, तो मैं क्या करूं अब? तो वो आपको इस बात का इलाज देंगे। या फिर सेम फ़ोन नंबर के साथ हो सकता है कि देखो ये मेरा फ़ोन नंबर है, इस पे मैंने अकाउंट बनाया था, अब फ़ोन नंबर मेरा जा चुका है, ओटीपी आ नहीं सकता, क्या करूं बताइए। ठीक है, तो वो आपको सॉल्यूशन देंगे। ह्यूमन बीइंग से आपको कांटेक्ट करना पड़ेगा। कैसे करेंगे मैंने बताया आपको, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखी है उस वीडियो की। ठीक है, तो पहला केस तो ये हो गया कि आपने अकाउंट बनाया था, अब आप नए सिरे से, हो सकता है तीन चार साल पहले बनाया हो, अब नहीं रहा उस अकाउंट का, मतलब ईमेल आईडी का या फ़ोन नंबर का, याद तो होनी ही होनी चाहिए दोनों में से कोई एक चीज़। ठीक है, और अगर याद नहीं भी आ रही तो ये देख सकते हैं आपकी यहाँ पर ये थोड़े बहुत ए एस नाइन ज़ीरो ये जैसे दिख रहा है ना, तो यहाँ पर आपको दिख तो एटलीस्ट रहा ही होगा। ठीक है, तो आपको वो करना है कॉन्टैक्ट उन्हें। पहली चीज़ तो ये हो गई। दूसरा केस ये हो सकता है कि आपने Binance में कभी कोई अकाउंट बनाया ही नहीं, फिर भी ऐसा लिख के आ रहा है कि आइडेंटिटी वेरिफिकेशन रिजेक्टेड, क्योंकि ऑलरेडी एक अकाउंट बना हुआ है, बनाया ही नहीं आपने अकाउंट। तो ऐसे में हो सकता है कि आपके दोस्त में या किसी भी रिश्तेदार में किसी के पास आपकी ईमेल आईडी, कभी आपका फ़ोन वोन गया हो तो उसने बनाने का ट्राई करा हो, ओटीपी डाल दिया हो, तो अकाउंट आपका डाटाबेस में वो ईमेल आईडी चली गई, आपने नहीं बनाया, किसी और ने हो सकता करा हो। तो इस केस में भी आपको Binance टीम को कांटेक्ट करना पड़ेगा और जिस भी ईमेल आईडी, क्योंकि ईमेल आईडीज़ तो आपकी वहाँ पर सारी लिख के आएंगे ही ना कि कौन कौन सी ईमेल आईडी हैं, और यहाँ पर आपको देखने को मिल भी रहा है थोड़ा सा ये, मतलब जिसे कहते हैं ना ट्रेलर जैसा कि ए एस और ये सब लिख के आ ही रहा है, तो आपको पता तो चल ही जाएगा कि किस ईमेल आईडी पे अकाउंट बना है। तो वही आपको वैसे ही कॉन्टैक्ट करना है, जो आज की अपनी फ़ोन नंबर है उन सबसे कॉन्टैक्ट करना है। और अगर आपके पास ईमेल आईडी है ही तो डायरेक्ट लॉगिन करिए ना जाके, अगर एक्सेस है तो डायरेक्ट लॉगिन करिए जाके और उस अकाउंट को पूरी तरह डिलीट कर दीजिए। ठीक है, अगर नए सिरे से आपको बनाना है तो पूरी तरह डिलीट कर दीजिए। कैसे करना है वो भी मैं अभी बताऊंगा। ठीक है, फिर आप नया बना सकते हैं कुछ दिनों के बाद। तो ये होती है दूसरा केस कि आपने अकाउंट बनाया ही नहीं और अब आपको दोबारा बनाना है, लेकिन लिख के आ रहा है रिजेक्टेड, तो आपको वो अकाउंट पहला वाला डिलीट करना पड़ेगा, फिर नए सिरे से बनाना पड़ेगा। उसमें भी हो सकता है तीन चार दिन या एक हफ्ता वेट करना पड़े, Binance के डाटाबेस से आपका अकाउंट पूरी तरह खत्म होने में टाइम लगे। तीसरा केस यहाँ पर यह हो जाता है कि आपको शक है कि कोई और भी आपका Binance अकाउंट यूज कर पा रहा है, किसी और के पास भी एक्सेस है, हो सकता है आपने खुद ही दिया हो कभी ना कभी किसी को भी किसी भी पर्पस के लिए। तो अब आपको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले तो आपको लॉगिन ही करना है। ठीक है, लॉगिन पे जाके फ़ोन नंबर या ईमेल आईडी दोनों में से कोई भी एक जो भी आपको है जिस पे भी ओटीपी आएगा, नेक्स्ट पे क्लिक करके आपको यहाँ पर अपना पासवर्ड डालना पड़ेगा। पासवर्ड अगर भूल गए हैं तो फॉरगेट पासवर्ड पे क्लिक करना पड़ेगा और नए सिरे से पासवर्ड बनाना पड़ेगा। ठीक है, पासवर्ड डालने के बाद यहाँ पर मैंने देखिए सिक्योरिटी के लिए यहाँ पर आपको दिख जाएगा मैंने ऑथेंटिकेटर ऐप और ईमेल आईडी पे ओटीपी दोनों के दोनों दे रखे हैं, तो मैं दोनों ही यहाँ पर डाल देता हूँ। मेरी ईमेल आईडी पे ओटीपी आएगा, ठीक है। ठीक है, यहाँ पर अब मेरा ये अकाउंट में लॉगिन हो चुका हूँ मैं Binance के अंदर, ठीक है। और मुझे शक है कि कोई और भी इस्तेमाल कर रहा है या मैंने ही कभी दिया था, तो ये ऊपर जो आइकन है इस पर सिंपली क्लिक करना है, जाना है। फिर आपको यहाँ पर ये जो प्रोफाइल आपकी दिख रही है इस पर क्लिक करना पड़ेगा और यहाँ पर आपको ऑप्शन देखने को मिल जाता है एक सिक्योरिटी का, इस पर आपको क्लिक करना है, ठीक है। यहाँ पर नीचे आना है और आपको डिवाइसेस का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। इसके अंदर आपको पता चलेगा कि कितने डिवाइसेस लॉगिन हो रखे हैं आपके Binance अकाउंट में। डिवाइसेस पे क्लिक करना है और आप यहाँ पर सारी एक्टिविटी देख पाएंगे। मेरा अभी फ़िलहाल एक ही ये जो फ़ोन है इसी में लॉगिन हो रखा है, सिर्फ इसमें लिख के आ रहा है। बाकी ये नीचे इतने सारे हैं लेकिन इनमें किसी में भी मैंने ही करा था वो। अगर आपको ऐसा कोई डिवाइस दिखता है जिसमें आपने नहीं करा था और लॉगिन हो रखा है तो आपको तुरंत लॉग आउट पे तुरंत क्लिक कर देना है, ठीक है, तुरंत के तुरंत। अगर आपके फ़ोन के अलावा कहीं और भी लॉगिन है तो इस ये कर दिया पहली चीज़। दूसरे नंबर पे अब आपको क्या करना है, एक्टिविटीज़ देखनी है, अकाउंट एक्टिविटीज़, इस पे जाके क्लिक करना है और देखना है कि लॉगिन कब कब हुआ था आपका अकाउंट। जैसे ये एक ही दिन में मेरा मेरे ये सारे दिख रखे हैं, ये सारे मैंने खुद ही करे थे, तो यहाँ पर मेरे को कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर आपको ऐसा कोई दिखे कि आपने लॉगिन नहीं करा था फिर भी यहाँ पर लॉगिन हुआ था आपके Binance अकाउंट में, तो आपको तुरंत अलर्ट हो जाना है। यहाँ पर वन डे के अलावा आप वन मंथ भी कर सकते हैं कि एक महीने में कितनी बार क्या लॉगिन हुआ क्या कुछ नहीं हुआ। फिर सिक्योरिटी एक्टिविटीज़ ये ऊपर लिख के आ रहा है, इस पर क्लिक करना है और सारी चीज़ें आपको देखनी है कि पिछले एक महीने में कोई सिक्योरिटी से रिलेटेड कुछ एक्टिविटी तो नहीं हुई ऐसी। ये सब आपको अपने Binance अकाउंट का देखना है। फिर आपको क्या करना है, यहाँ पर पास कीज जो होती हैं बायोमेट्रिक्स, जैसे आपका फ़ोन में फिंगरप्रिंट मेरे में है आपके में भी होगा, वो भी लगा देना है यहाँ पर पहले नंबर में। ऑथेंटिकेटर ऐप भी लिंक कर देनी है, गूगल की ऑथेंटिकेटर ऐप है ना, मैंने भी लिंक कर रखी है, प्ले स्टोर पे आपको मिल जाएगी ऐसी गूगल की ऑथेंटिकेटर ऐप, प्ले स्टोर पे आप डालेंगे, मैं दिखाई देता हूँ आपको, ठीक है। A U T H E N authenticator जो ये ऐप है ये यहाँ पर गूगल की, इसे आपको इंस्टॉल कर लेना है और Binance को इससे लिंक कर देना है, ठीक है। आप जब Binance में आकर यहाँ ऑथेंटिकेटर पे क्लिक करेंगे तो हो जाएगा। ईमेल आईडी हो सकता है आप अपनी मतलब जाइए और एक बार वेरीफाई दोबारा कर लीजिए, और पासवर्ड आपको बदल देना है, ठीक है, तुरंत पासवर्ड भी बदल देना है। अगर पे पिन चाहें तो वो भी लगा लीजिए, फ़ोन नंबर आप चाहें वो भी एक बार वेरीफाई कर लीजिए, चीज़ें देख लीजिए कि सब आपके ही कंट्रोल में है ना, वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पर देख लेनी है, ठीक है। और यहाँ पर आना कैसे है ये मैंने आपको बताया था, मेन कॉइन होगा, मेन इंटरफेस, ऊपर कोने में क्लिक करके यहाँ पर यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको ये आइकन, ये जो मेरा आईडी है ये लिख रही है मेरे को, इस पर मुझे क्लिक करना है, सिक्योरिटी पे जाना है और फिर यहाँ पर ये सारी चीज़ें मुझे देखने को मिलती हैं। ये सारी चीज़ें वेरीफाई कर लेनी है जिससे मेक श्योर हो जाए कि आपके अकाउंट में कोई और लॉगिन नहीं है। फिर लास्ट में आपको क्या करना है, अपना अकाउंट डिसेबल कर देना है कुछ वक्त के लिए। आपको सिंपली इस पर क्लिक करना है, इसी आइकन पे, वापस यहीं पे जाना है, इस पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको सिक्योरिटी पे वापस जाना है और आपको नीचे आकर के मैनेज अकाउंट दिख जाएगा, सबसे नीचे दिखेगा, इस पर आपको क्लिक करना है और डिसेबल कर देना है, ठीक है। और मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले बताया था कि अगर आप डिलीट करना चाहते हैं Binance के अकाउंट को पूरी तरह, तो डिलीट का भी ऑप्शन यहीं पे आपको देखने को मिलता है, इसीलिए मैंने कहा था कि वीडियो को पूरी देखिए। तो डिलीट पे आप क्लिक करेंगे यहाँ पर और मतलब जो भी आपका रीज़न है वो डाल के यहाँ पर आप डिलीट कर दीजिए। और पूरी तरीके से याद रखना है कि सब कुछ खत्म हो जाएगा, जो भी आपके विड्रॉल लगे होंगे, जो भी डिपॉजिट लगे होंगे, कोई ओपन ऑर्डर होगा, पोजीशनिंग होगी, एवरीथिंग सब कुछ सफाचट हो जाएगा और फिर नए सिरे से अकाउंट बनेगा, लेकिन कुछ वक्त के बाद, ठीक है। एक ही सेम दिन पे दो तीन दिन हो सकता है, एक हफ्ता भी लग जाए। तो डिलीट ऐसे कर सकते हैं। डिसेबल यहाँ पर क्लिक करके डिसेबल अकाउंट पे करके आपको डिसेबल कर देना। अगर कोई और भी यूज़ कर रहा था आपका अकाउंट तो पासवर्ड भी चेंज कर देना, मैंने बताया था आपको, ठीक है। फिर अब आपको लास्ट में Binance को कॉन्टैक्ट करना है। लास्ट प्रोसीजर यही है कि ये हेडफोन जैसा आइकन है, इस पर क्लिक करके और आपको जाके Binance को कॉन्टैक्ट करना है, उन्हें बताना है नीचे आके गेट सपोर्ट। और मैंने आपको बताया था ह्यूमन के साथ कैसे कॉन्टैक्ट करना है, उसके लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दी है, आपको उन्हें जाके बताना है, वो भी आपको सॉल्यूशन कुछ ना कुछ ज़रूर देंगे। चौथा केस ये हो सकता है कि आपने Binance में वेरिफिकेशन के लिए डिटेल्स डाली और रिजेक्ट हो गया। तो ऐसा भी हो सकता है कि आपकी जो जैसे चेहरा है या पैन कार्ड की फ़ोटो है, आधार कार्ड की फ़ोटो है, या आपने ड्राइविंग लाइसेंस इस्तेमाल करा था वेरिफिकेशन के लिए, तो वो चीज़ें ब्लर हो रही हों, वो क्लियर ना हो, प्रॉपर लाइटिंग ना हो, ठीक है। तो Binance की जो वेरिफिकेशन टीम है या जो बॉट हैं जो वेरीफाई कर रहे हैं वो ना कर पा रहे हों, तो ऐसे में आपको बिल्कुल क्लियर फोटो खींच के डालनी है। अपनी जो सेल्फी लेनी है वो भी क्लियर होनी चाहिए, लाइटिंग अच्छी होनी चाहिए, हो सके तो थोड़ा सा धूप में बाहर सनलाइट में जाके और क्लियर बैकग्राउंड ऐसा क्लियर होना चाहिए, ठीक है, सफ़ा चट बैकग्राउंड, और उस पर जाके आपको अपनी फ़ोटो अपलोड करनी है, ठीक है। कई बार हमारी जो डिटेल्स होती हैं वही नहीं मैच हो पा रही होती, इस वजह से भी Binance में आइडेंटिटी आइडेंटिटी वेरिफिकेशन रिजेक्ट हो जाता है। तो सारी फ़ोटोज़ वगैरह जो भी आप डालें वो क्लियर डालें, सारी डिटेल्स सब क्लियर डालें, कोई भी चीज़ आड़ी टेढ़ी ऐसा कुछ ब्लरीनेस कुछ भी नहीं होनी चाहिए, ठीक है। ये चार चीज़ें मेन होती हैं जिनकी वजह से आइडेंटिटी वेरिफिकेशन का आपको ऐसा इंटरफेस यहाँ पर देखने को मिलता है, ठीक है। चारों चीज़ें मैंने आपको बता दी। पहला केस बताया था कि आपने ऑलरेडी अकाउंट बना रखा है तो आपको लॉगिन करना पड़ेगा, नहीं तो भूल भाल गए ईमेल आईडी फ़ोन नंबर, तो कांटेक्ट करके उन्हें बताना पड़ेगा कि ये ये ईमेल आईडी थी। दूसरा केस मैंने आपको बताया था कि आपने कोई अकाउंट बनाया ही नहीं है, किसी और ने कभी ना कभी गलती से कुछ हो गया होगा, तो आप लॉगिन तो कर ही पाएंगे, ठीक है। मतलब ईमेल आईडी तो आपके पास है ही, अगर नहीं है ईमेल आईडी तो फिर आप पहले केस में आते हैं कि आपके पास नहीं है ईमेल आईडी, तो ऐसे में तो कांटेक्ट करना पड़ेगा। दूसरे केस में भी आपको Binance को कांटेक्ट करके और मतलब बात करनी पड़ेगी, लेकिन अगर एक्सेस है ईमेल आईडी का तो तो आप ईमेल आईडी डालेंगे और ओटीपी आएगा, आप आराम से करने लगेंगे काम उस पर, चाहेंगे तो डिलीट कर देंगे पूरी तरह से अपने अकाउंट को। डिलीट कैसे करना वो भी मैंने बताया था।
तीसरा केस ये हो सकता है कि आपको शक है कि कोई और अकाउंट बना रखा है, अपना इस्तेमाल कर रहा है आपके Binance अकाउंट को, तो ऐसे में क्या क्या करना है वो सब भी मैंने अभी बताया। चौथा केस ये था आपका कि वेरिफिकेशन रिजेक्ट हो रहा है क्योंकि फ़ोटो वगैरह या कुछ आइडेंटिटी में आपके चेहरे की photo, PAN card, Aadhaar card, किसी भी डिटेल की फ़ोटो जो भी आप दे रहे हैं वो ब्लर आ रही हो, क्लियर ना हो, नंबर क्लियर ना दिख रहे हो, तो उस चक्कर में भी रिजेक्ट हो सकता है। तो आपको वो सारी चीज़ें क्लियर रखनी है, हो सके तो सनलाइट में कर लीजिए, वहाँ सनलाइट में अच्छी क्लियरिटी आती है, नहीं तो लाइटिंग प्रॉपर होनी चाहिए, कमरे में दिखनी चाहिए फ़ोटो, ठीक है। तो ये चारों कारण हो सकते हैं। याद रखने वाली बात यह है कि आप एक ही डिटेल के ऊपर अपने एक ही पैन कार्ड, आधार कार्ड, एक ही डिटेल होगी, केवाईसी कराएंगे तो आप एक ही सिंगल बंदा होते हुए दो अकाउंट Binance में नहीं बना सकते, ये चीज़ Binance अलाउ नहीं करता है, ठीक है। ये बात आपको याद रखनी है, same email ID, same phone number पे दो अकाउंट नहीं चल सकते Binance में, ठीक है। ये चारों चीज़ें आप ध्यान से करिए तो आपको आपकी प्रॉब्लम का SOLUTION ज़रूर मिल जाएगा। और अगर अब भी आपको SOLUTION नहीं मिल रहा है तो आप ज़रूर कमेंट करिए, मैं आपको आपके सवाल का जवाब जल्द से जल्द देने की कोशिश करूंगा। बाकी आप Binance सपोर्ट टीम से कांटेक्ट करिए हमेशा, वो आपका हेल्प ज़रूर करते हैं। कैसे करना है ह्यूमन बीइंग से कांटेक्ट मैंने बता रखा है, डिस्क्रिप्शन में वीडियो की लिंक है, वो वीडियो अभी आप जरूर देख लीजिए। बाकी इस वीडियो को लाइक हमारी कर दीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए। बाकी मैं मिलता हूं आपसे Binance के अंदर ह्यूमन बीइंग से कैसे कांटेक्ट करना है वो बताते हुए पूरी डिटेल में इस वीडियो के अंदर, ठीक है। यहाँ पे क्लिक करके ये वीडियो जरूर देखिए अगर आपको Binance में एक ह्यूमन बीइंग से कॉन्टैक्ट करना है, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रोसेस है ये वीडियो।